हेलो स्टूडेंट, मैं अमित रायजादा और आज अपन बात करने वाले हैं NTA ने जो JEE Main की डेट्स निकाली हैं उसके बारे में। तो चलिए जानते हैं JEE Main में इस बार क्या नया है, क्या बदला है, क्या सब कुछ वही है और NTA ने क्या गाइडलाइन आपको दी है। तो स्टार्ट करते हैं अपन। सबसे पहले NTA इसको कराता ही है, ये अपन को पता है। ये जो JEE Main का एग्जाम है बेसिकली वो क्वालिफाई एग्जाम भी होता है JEE एडवांस का, जैसा अपन सब जानते हैं 2.5 लाख स्टूडेंट इसको क्वालिफाई करते हैं। 31 प्लस 1 शिवपुर को प्लस 1 में काउंट किया जाता है, एनआईटीज, ट्रिपल IT 26 और जीएफटीआई के लिए होता है। कोई स्टेट और प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेजेस भी इस एग्जाम को मानते हैं, अंकों को मानते हैं और अपनी काउंसलिंग इसके द्वारा कराते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स, ये सबसे महत्वपूर्ण स्लाइड है, अपन इसके ऊपर बात करेंगे। इस बार चार की जगह सिर्फ दो सेशन में ही ये हो रहा है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, एक April में और एक मई में, जैसा आप देख पा रहे हैं। पहला सेशन 16 April को चालू होकर और 21 April को खत्म हो रहा है। वहीं सेकंड सेशन 24 मई से चालू होकर और 29 मई तक चल रहा है। फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है, 1 मार्च से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है और 31 मार्च लास्ट डेट है। यहां पर आप देख पा रहे होंगे 31 मार्च तक शाम को 5 बजे तक ही आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो प्लीज इस फॉर्म की फिलिंग को आप कंप्लीट कर लीजिएगा। एक बार दोबारा मैं आपको सेशन की डेट बता रहा हूं, 16 April से 21 April और 24 मई से 29 मई के बीच में ही ये हो। इसके बाद अगर अपन थोड़ा देखें तो फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है। ध्यान रखिए फॉर्म फिलिंग फर्स्ट ऑफ मार्च से स्टार्ट हो चुकी है, जो कि 31 मार्च तक ही है, शाम को 5 बजे तक। लेकिन आप जो फीस है इसकी वो आप डिपॉजिट करा सकते हैं 31 मार्च को ही रात को 11:30 बजे तक। फर्स्ट वीक ऑफ April के अंदर आपको जो है अनाउंसमेंट आ जाएगा एग्जामिनेशन की सिटी का और आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे April सेकेंड वीक से। Exam Pattern, Exam Pattern में कोई चेंज नहीं है, सेम जैसा पिछले साल था बिल्कुल वैसा ही है। अगर अपन पेपर वन की बात करें जो कि बीई और बीटेक के लिए है, तो फर्स्ट सेक्शन में 20 क्वेश्चन, सेकंड में 10 क्वेश्चन, वही MCQ and integer type. Second में आपको 10 की जगह सिर्फ 5 क्वेश्चंस ही करने हैं। आपको मिलेगा हर दो में से एक क्वेश्चन आप कर सकते हैं, सीबीटी मोड रहेगा और 9 से 12 का आपका टाइम रहेगा। अब अपन आते हैं बीआर के पेपर में। बीआर के पेपर में आपका जो है वो सीबीटी मोड ही रहेगा, लेकिन इसका जो ड्राइंग का पेपर है वो आपको ऑफलाइन ही करना होगा, लेकिन प्लानिंग में सीबीटी मोड ही रहेगा और इसका टाइमिंग रहेगा 3 टू 6 के लिए। Scheme of Examination जैसे मैं पहले पिछली वाली स्लाइड में बता चुका हूं कि सीबीटी है और सिर्फ उसका ड्राइंग का पेपर जो है वो पेन और पेपर पर होगा और प्लानिंग का भी सीबीटी मोड में ही होगा। फीस, अगर अपन फीस की बात करें तो अगर आप कोई भी एक पेपर चूज करते हैं तो अगर आप जनरल से हैं, ओबीसी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं तो आपको 650 देनी होगी if you are a male candidate, और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो 325। या अपन यूं मान सकते हैं कि मेल कैंडिडेट जो कि जनरल, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी से है उसको 650 देने हैं, रेस्ट ऑफ द सभी को 325 देने हैं। अगर आप मोर देन वन पेपर का कॉम्बिनेशन बनाते हैं, जो कि यहाँ डिस्क्राइब है, मान लीजिए पेपर वन और पेपर टू ए अपन देना चाहते हैं, या अपन paper one, paper two A, paper two B तीनों देना चाहते हैं, तो भी अपनी जो फीस आ जाएगी वही male candidate, general, OBC, EWS के लिए third one three double zero, thirteen hundred और बाकी सब रेस्ट ऑफ के लिए सिक्स फिफ्टी ये फीस रह जाती है। लेकिन अगर आप फॉरेन कैंडिडेट हैं, अगर आप आउट ऑफ इंडिया से हैं, तो यही आपका सिंगल पेपर के लिए थ्री थाउजेंड और मोर देन वन पेपर के लिए सिक्स थाउजेंड हो जाती है, ठीक है। और टाइम वही है 31 मार्च साढ़े ग्यारह बजे तक। अगर अपन अब आगे चलें तो यहां पर एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक अपन डिस्कस करने वाले हैं। अगर टाई हो जाता है तो क्या होता है। इसी सीक्वेंस में आपका टाई जो है वो कैलकुलेट होगा, रैंक कैलकुलेट होगी। सबसे पहले NTA score mathematics, then physics, then chemistry. S तक भी हो सकता है पोजीशन जानी पड़ जाए, लेकिन आप देखिए यहां पर मेरे को लग रहा है कि सब चीजें मिल जाएंगी। Proportion of number of attempts in correct answer, किस जिस आ, जितना आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट करे हैं उसके प्रोपोर्शन में आपके कितने नेगेटिव हुए हैं, कम नेगेटिव वाले की रैंक ऊपर आएगी। और लास्ट में अगर सब कुछ मिल जाता है, फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली कैसे भी मिल जाता है, तो एप्लीकेशन नंबर भी डिसाइडिंग फैक्टर हो सकता है। अब अपन बात करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। अगली इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में जो स्लाइड आई है वो आई है अपने पास सर्टिफिकेट्स की। सबसे पहले अपन बात करते हैं general EWS and OBC certificate की, ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट। अगर अपन इनकी बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण बात जो ध्यान देने की है कि वो आपका सर्टिफिकेट 1 जनवरी 2022 के बाद का होना चाहिए। ध्यान रखिए 1 जनवरी 2022 के बाद का सर्टिफिकेट ही NTA मानेगा, उसके पहले का सर्टिफिकेट नहीं मानेगा। अब यहां पर एक इशू आता है कि सर सर्टिफिकेट मैं तो बिहार में रहता हूं, स्टेट का बनवाऊं, मैं यूपी में रहता हूं, स्टेट का बनवाऊं, कौन सा बनवाऊं, मैं कोटा पढ़ रहा हूं तो क्या बनवाऊं। यहां पर मैं आपको बहुत स्पष्ट रूप से क्लियर कर देने वाला हूं कि JEE जो है वो नेशनल लेवल का एग्जाम है, तो आपका जो भी सर्टिफिकेट है, चाहे वो ईडब्ल्यूएस का हो या वो ओबीसी का हो, वो सेंट्रल गवर्नमेंट के नियमों के अधीन ही बनना चाहिए। क्या होता है, ओबीसी की दो लिस्ट होती है, एक अपनी स्टेट की लिस्ट और एक सेंट्रल की लिस्ट। आप ओबीसी एनसीएल में तभी आएंगे जब आप सेंट्रल लिस्ट के अंदर अंतर्गत आएंगे। अगर इसी तरह अपन ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल है और कुछ स्टेट ने अपने हिसाब से वो रूल बदले हैं। तो आप सेंट्रल गवर्नमेंट के जो रूल्स हैं उसके हिसाब से अगर आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो ही NTA आपको ईडब्ल्यूएस में या ओबीसी एनसीएल में मानेगा। और जो ये सर्टिफिकेट बनेंगे वो तहसीलदार या उसके ऊपर की अथॉरिटी के द्वारा ही बनेंगे। लेकिन क्या नियम ध्यान रखना है कि अपन सभी नियमों को जो पूरा करें वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित नियम हो, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित नियम नहीं होने चाहिए। और जो अथॉरिटी है वो तहसीलदार या उसके ऊपर का अथॉरिटी है। तो यह बात होती है अपने सर्टिफिकेट्स की। अब अपन बात करते हैं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट में जो सबसे महत्वपूर्ण बात इस बार आई है वो ये है स्क्राइब की फैसिलिटी जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी वाला लेता है। पहले तो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में कौन होता है? वह स्टूडेंट जिसकी डिसेबिलिटी 40% या उससे ज्यादा की है। 40% या उससे ज्यादा की डिसेबिलिटी होगी तो ही आपको NTA पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट मानेगा, नहीं तो नहीं मानेगा। तो इसको आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, आपके सर्टिफिकेट में डिसेबिलिटी 40% या उससे ज्यादा की होनी चाहिए मेडिकल अथॉरिटी के द्वारा। और जो आपको स्क्राइब की फैसिलिटी है वो आपको NTA प्रोवाइड कराएगा, आप अपने साथ ले जाके नहीं दे सकते। इसके लिए आपको अपना सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा स्क्राइब के लिए NTA की वेबसाइट के ऊपर जाके, तब वो आपको प्रोवाइड कराएगा और आपको एक ओवर का समय भी एक्स्ट्रा मिलेगा। यानी बाकी सबके लिए तीन घंटे का पेपर है और आपके लिए कितने घंटे का पेपर होगा? आपके लिए फोर ओवर का पेपर होगा। तो ये दो महत्वपूर्ण बात जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में अपन कवर करेंगे। मैं यहां पर एक बात और करना चाह रहा हूं, वो है जो कि नोटिस करने वाली बात है, वो ये है कि अपन ने जो इसमें डिस्कस किया था कि पेपर पैटर्न में सेक्शन ए में 20 क्वेश्चन आएंगे, सेक्शन बी में 10 क्वेश्चन आएंगे, 10 क्वेश्चन इंटीजर टाइप होंगे जिसमें से आपको 5 क्वेश्चन करने होंगे। उसमें एक चीज ये बदली है कि सेक्शन बी में इस बार नेगेटिव मार्किंग है। जी हाँ, पिछले साल जो नेगेटिव मार्किंग नहीं थी स्टूडेंट्स, इस बार वो नेगेटिव मार्किंग आई है। प्लस फोर सही के लिए, अटेम्प्ट नहीं किया तो जीरो और गलत किया तो माइनस वन, यानी इंटीजर टाइप के क्वेश्चन बहुत ध्यान से कीजिएगा, पिछली बार की तरह डायरेक्ट टिक मार्क लगाने से काम नहीं चलेगा। तो यहां पर अब अपन चलते हैं अगली स्लाइड पर। अगर आपको जो भी और जानकारी चाहिए इसके अंतर्गत तो आप हमारी वेबसाइट के ऊपर विजिट कर सकते हैं या दिए गए नंबर्स के ऊपर हमारे टोल फ्री के ऊपर कॉल कर सकते हैं और अधिक जानकारी ले सकते हैं। Thank you friends, thank you students, thank you.